नमस्कार दोस्तों मैं हूं मेराजुर्मा और सुवागत है आप लोग के लिए मैं इक नए नए टोटके नए ने जनकर्यान लाते रहता हूं अप लोगों हमारे वीदियों को इतना पसंग के हैं इसलिए आप सबी लोगों बहुत थन्यवाद मित्रों मैं उम्मिद करता हूँ कि आप सभी वहों को मेरे दिलाम को बताएं, जो टुटके रहते हैं, उन से लाव मिलते रहता है, तो मित्रों, आज के मरे टुटका, उन सभी मित्रों के लिए, जो यह कहते हैं, उनकी गुर्ण में पैसा निये रुपता, यहाँ मित्रों बहुत महिन को एक ऐसे उपाय बताऊंगा जिस उपाय को करने के बाद आपके घर में पैसा ही पैसा रहएगा आपका पर्स कभी भी खाली नहीं होगा जी Nahum, क्योंकि ये टोड का बहुत ही आसान है लेकिन वह जब्हुत प्रभाव साली है और इनका जो बहुत चल्दी रीज़ट सामने आता है जी Ahum GTRO क्योंकि इस उपाय को जिशने पर किया है आज माल अमाल होके बठा है तो करना क्या मत्रों उपाय बताने से पाय लिए आप साphenी लोगा से नहीं मदन करूँगा मित्रों कि मेरे दरा मताय टूटके अगर आप लोगो अच्छे लगते होंगे तो मेरे स्टोटिय को लाइक कर देजी और अगर आफने ऐसली नेट जयान कारिया नहीं नहीं टोटकों से जुनना चाहते हैं, तो मेरे शर्ण को सब्साइब के लिजिए, और बगर में जो बेल आइकन के बटन दिया हुआ है, उसे के बागार आरवले आपसम को जरूर देवाइए, मित्रो करना क्या है, कहते हैं कि लोहा को लोहा काटता है, पत्थर को पांच रूपय का सिक्का लेना है, जै मतलों, पांच रूपय का सिक्का आप ले लिजें, और उस पांच रूपय के सिक्के को लेकर के अपने बूजा वाले इस्थान पर बैठ जाए, और बैठने के बाद, सिल्व से अपने नाम का पहला अक्षर उस पांच रूपय के सिक ज्यामित्रों, अगर पानी का टंकी नहीं है, तो उस पाचल पे के सिक्के को आप छत्र में ही लग देजिए, और रात भर वही राणी देजिए, प्राता का उस सिक्के को निकाल लेजिए, ज्यामित्रों, दूसरे दिन प्राता का उस सिक्के को ले आए, और लाल कलर के कपड में उसे बान्ध दीजी और बांधने के भड़ा धोपती दिखा करके अपने परसे में रख लीजिए या अगर आप परस नहीं रखते हैं तो अपने घर के तीजोरी में रख दीजें जा आप पैसा अगरह रखते हैं मैं त्रों में आप लोग को विश्वास राता हूँ, ऐसा करने के बाद देखेगा, पैसा पाणने के तरह बहर के आगा, हवाट के तरह उड़के आगा, आप इतना माला माल भो जाएंगे, आपका पर्स जो कभी खाली निलेगा, तीजोरी हमेसा पैसो सी भर रहेगा, यह बह मास्कार!